Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. मैं आज लेकर के अपडेट न्यूज़ प्रेजेंट हैं। जैसा कि आपको पता हो भी हो गया होगा कि कहीं कोई जो है एग्ज़ाम जो है दोबारा नहीं होने वाला है, रिजेक्ट नहीं होने वाला है। भर्ती उसी प्रोसीजर पे होगी जिस पे जो है 65 एंड 60 जो है परसेंटेज लगे हुए हैं। तो कट ऑफ। और यदि आप सोच रहे हैं कि नहीं धरना देने से कुछ करने से हो जाएगा तो कहीं कुछ नहीं, सरकार सुनने वाला नहीं है। तो मेरा मानना है कि आप अपनी पढ़ाई में लग जाइए। बहुत से ऑप्शन हैं जिनके पास यदि जिसका नहीं निकला है तो बहुत से ऑप्शन हैं आपके सामने तैयारी करने का। और यहाँ पे देखेंगे प्रदेश में प्रति वर्ष होगी टीटी व शिक्षक भर्ती परीक्षा। जैसा कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो भर्ती आई थी 2018 में, बहुत से विद्यार्थी जो है असफल हुए, जो कि इसमें सफल होंगे, जो इसमें असफल हुए वो पचपन हज़ार की वैकेंसी फिर आ रही है। छप्पन, पचपन नहीं, छप्पन हज़ार की वैकेंसी फिर आ रही है। तो आप निराश नहीं होइए, अपनी तैयारी करिए, उसमें ज़रूर होगा। तो जैसा कि देखेंगे थोड़ा से इसका लेवल कठिन हो जाएगा। सरकार का मानना है कि ये पेपर में जो है कट ऑफ इतना लगाया तो जो अगली छप्पन हज़ार की वैकेंसी आने वाली है तो उसमें इससे भी ज़्यादा कट ऑफ लग सकती है और ये कठिन भी होगा। और आईएएस के तर्ज पे एग्जाम, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है, आईएएस के तर्ज पर निर्धारित किया जाएगा ये जो है एग्जाम। और पहले, इससे पहले जो है अक्टूबर नवंबर तक जो है टीईटी का एग्ज़ाम कराया जाएगा। आपको दिख रहा होगा टीईटी की परीक्षा की तैयारी की जाएगी। इसके बाद जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा जो है मार्च अप्रैल तक क्लियर करवाई जाएगी। तो प्रतिवर्ष अध्यापक भर्ती परीक्षा एवं शिक्षा शिक्षक पात्रता परीक्षा दोनों करवाए जाएँगे। तो आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए, समय को ध्यान में रखते हुए आप तैयारी करेंगे।